Good morning students. Welcome to online classes. Hope you all doing well these days. Stay safe, stay home. Now students, today I am going to explain exercise 4.6 multiply. तो स्टूडेंट्स आज हम एक्सरसाइज 4.6 के मल्टीप्लाई को सॉल्व करेंगे। A hundred tens and ones. तो जैसे कि स्टूडेंट्स आप देख रहे हैं यहाँ पे हंड्रेड टेंस एंड वंस में क्वेश्चन लिखे हुए हैं। थर्टी फाइव का ट्वेंटी वन से हमें मल्टीप्लाई करने हैं स्टूडेंट्स। तो हम मल्टीप्लाई करेंगे जैसा कि मैंने बना रखा है। वन का फाइव टाइम्स हम मल्टीप्लाई करेंगे स्टूडेंट्स। हमें पता है वन फाइव ज़ा फाइव, फिर हम वन का थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे स्टूडेंट्स। तुम्हें पता है वन थ्री ज़ा थ्री। देन नेक्स्ट अब हम सेकंड करेंगे, टू का फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो पता है हम फर्स्ट को छोड़ देंगे, देन नेक्स्ट लिखेंगे फाइव टू ज़ा टेन, टेन का जीरो लिखेंगे कैरी वन, थ्री टू ज़ा सिक्स वन सेवन। अब ये सारे को हम ऐड करेंगे स्टूडेंट्स। फाइव का एज इट इज फाइव लिखेंगे, थ्री का थ्री लिखेंगे, सेवन का सेवन लिखेंगे स्टूडेंट्स। देन नेक्स्ट हमारा आंसर आ गया सेवन हंड्रेड एंड थर्टी फाइव। तो हमने क्या देखा स्टूडेंट्स कि थर्टी फाइव को ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई करते तो आंसर आता है seven hundred and thirty five. Next B twenty three को हमने थर्टी थ्री से मल्टीप्लाई किया है स्टूडेंट्स। हमें पता है थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, फिर बिल्कुल एज इट इज हम ऐसे ही कर लेंगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, फिर हम इसे ऐड करेंगे, नाइन एज इट इज लिख देंगे, नाइन सिक्स फिफ्टीन का five carry one, six one seven. Students बाकी क्वेश्चंस आप ऐसे ही सॉल्व करेंगे। देन नेक्स्ट ट्वेंटी वन का इलेवन से मल्टीप्लाई करने हैं स्टूडेंट्स। हम इसे भी बना के एक बार चेक करते हैं जैसा कि मैंने बना रखा है। वन का वन टाइम्स टेबल पढ़ेंगे तो वन आएगा, वन का टू टाइम्स टू, फिर वन का वन टाइम्स वन, वन का टू टाइम्स टू, देन फिर ऐड करेंगे, वन एज इट इज लिखेंगे स्टूडेंट्स हम यहाँ पे देख रहे हैं आप टू वन थ्री और two as it is two hundred and thirty one. Then next ऐसे ही हमने सॉल्व किया है स्टूडेंट्स। ट्वेंटी फोर का थर्टीन से, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व कैरी वन, थ्री टू ज़ा सिक्स वन सेवन कैरी, वन फोर ज़ा फोर, वन टू ज़ा टू, देन ऐड टू को एज इट इज लिखेंगे स्टूडेंट्स, सेवन फोर ज़ा सेवन में फोर ऐड करेंगे इलेवन, टू वन थ्री। स्टूडेंट्स बाकी क्वेश्चंस को आप ऐसे सॉल्व करेंगे, F G H I J K L यहाँ तक ओ तक। ओके स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.